حرق لي اياهم حرق الله يحرقوا إن شاء الله بنار جهنم.
रविवार को सीरियाई विद्रोही बिना किसी प्रतिरोध के दमिश्क में प्रवेश कर गए। राष्ट्रपति बशर अल असद को सत्ता से हटा दिया गया और उनके परिवार द्वारा पिछले पांच दशकों से चले आ रहे सख्त शासन का अंत कर दिया गया। इस घटनाक्रम ने तेरह साल से चल रहे गृह युद्ध की दिशा बदल दी। रविवार रात रूसी समाचार एजेंसियों ने क्रेमलिन के एक सूत्र का हवाला देते हुए बताया कि असद और उनका पूरा परिवार रूस पहुंच चुके हैं और उन्हें वहां पर शरण दी गई है। इंटरफैक्स समाचार एजेंसी ने अनाम सूत्रों से हवाले से कहा कि राष्ट्रपति असद मॉस्को पहुंच गए हैं। रूस ने उन्हें और उनके परिवार को मानवीय आधार पर शरण दी है। आपको बता दें कि राष्ट्रपति ने जैसे ही सीरिया छोड़ा था, उसके बाद खबरें आ रही थी कि उनका प्लेन जो है वो क्रैश हो गया है, क्योंकि वो कई घंटों से रडार से बाहर चल रहा था। लेकिन अब साफ हो चुका है कि आखिरकार उनके प्लेन क्रैश की खबरें झूठी हैं और वो इस समय मॉस्को की शरण में हैं। मध्य पूर्व के इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण मोड़ों में से एक के रूप में असद का पतन न केवल सीरिया में बल्कि पूरे क्षेत्र में शक्तियों के संतुलन को प्रभावित करेगा। असद की सरकार का अचानक पतन ईरान और रूस के लिए एक बड़ा झटका है, क्योंकि दोनों देश का सीरिया में महत्वपूर्ण प्रभाव है। विद्रोहियों द्वारा असद का तख्तापलट ईरान की अपनी रणनीतिक विस्तार योजनाओं को कमजोर कर सकता है, जबकि रूस को भूमध्य सागर नौसैनिक अड्डे से हाथ धोना पड़ सकता है। इस घटनाक्रम के साथ तुर्की, लेबनान और जॉर्डन के शरणार्थी शिविरों में दशकों से रह रहे लाखों शरणार्थियों के लिए अपने घर लौटने का मार्ग भी प्रशस्त हो सकता है। मालूम हो कि सीरिया में इस समय गृह युद्ध के हालात बने हुए हैं, जिसके बाद रविवार को ही खबर सामने आई कि राष्ट्रपति असद ने सीरिया को छोड़ दिया है। राष्ट्रपति असद के सीरिया छोड़ते ही श्रीलंका जैसी तस्वीरें सामने आई, जहां पर राष्ट्रपति असद के बाहर होते ही लोगों ने प्रेसिडेंशियल पैलेस में घुसपैठ कर दी और वहां की हर सामान के साथ तोड़फोड़ की और सारे सामान को लूट लिया, चाहे कपड़े हों या फिर फ्रिज हो या फिर कूलर हो या फिर झूमर हो, सोफा हो, कुर्सी हो, किसी भी सामान को वहां के लोगों ने नहीं छोड़ा और वहां के लोग राष्ट्रपति असद के देश छोड़ने से काफी खुश नजर आए। असद के शासन के पतन के बाद कैदियों को जेलों से रिहा कर दिया गया और परिवारों के पुनर्मिलन के दृश्य से खुशी का माहौल बन गया। रिहा हुए कैदी सुबह-सुबह दमिश्क की सड़कों पर खुशी से दौड़ते हुए नजर आए, ये दिखाने के लिए कि वो आखिर कितने सालों से जेल में ही कैद थे। अब सीरिया के नए नेताओं के सामने सबसे बड़ी चुनौती स्थिरता लाना होगी, क्योंकि देश की स्थिति बहुत ही जटिल है। युद्ध ने सीरिया को पूरी तरीके से तबाह कर दिया है और इसके पुनर्निर्माण के लिए अरबों डॉलर की सहायता की जरूरत होगी। इस दौरान सीरिया में हुए संघर्ष ने मध्य पूर्व में शरणार्थी संकट को भी जन्म दिया है, जिससे यूरोप में राजनीतिक उथल-पुथल मच चुकी है। बता दें कि असद के भाग जाने के बाद भी इजरायल ने उनकी सरकार और ईरान समर्थित समूहों को निशाना बनाना जारी रखा। इसके अलावा ईरान के दूतावास पर हमले की खबर भी सामने आई। हालांकि ईरान ने ये स्पष्ट किया है कि सीरिया का भविष्य पूरी तरीके से सीरियाई लोगों के हाथ में है और इसे विदेशी हस्तक्षेप के बिना ही तय किया जाना चाहिए। तो सीरिया में बने इन हालातों पर आपकी राय क्या है, हमें कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया की खबरों के लिए आप बने रहें Jansatta के साथ।